नमस्कार मित्रों, जय महाकाल आयुर्वेद। ये मेरा लाइसेंस नंबर है, ये लाइसेंस नंबर है एम पी पच्चीस डी। ऐसा लाइसेंस आयुष मंत्रालय से लेना पड़ता है दवा बेचने के लिए। ये अनिरुद्ध शुक्ला मेरे प्रोपराइटर का नाम है। ये मेरा नंबर है, सामने वाला नंबर मेरा है एट डबल ज़ीरो वाला, और ये अनिरुद्ध शुक्ला का नंबर है। आप हालांकि वो व्यस्त रहता है, फिर भी आप उसको फ़ोन कर सकते हैं। ये हमारा कार्ड है पूरा। यहाँ मैं आज आपको जो दिखाने वाला हूँ मित्रों, ये बहुत पुराना हमारा फार्मूला है और ये एक ऐसे रोग का फार्मूला है जो आजकल बहुत सारे लोगों को हो रहा है और आगे अब आने वाले समय में छोटे बच्चों को भी होने लग जाएगा या जवानों को होने लग जाएगा। इसका कारण क्या है? इसका कारण है खान पान में विचित्रता और ज़्यादा समय तक एक जगह पर बैठे रहना, चलना फिरना नहीं। इस रोग का नाम है बवासीर। ये दो प्रकार का रोग होता है बवासीर। एक होता है खूनी बवासीर और एक होता है बादी बवासीर। बादी बवासीर में मल जहाँ से त्याग करते हैं उस स्थान पर बड़े बड़े मसे हो जाते हैं और उसमें खुजलान बहुत होती है और दर्द बहुत होता है, बैठते ही साथ दर्द होता है। और खूनी बवासीर में अंदर की तरफ मसे होते हैं और जब उसमें मल त्याग करते हैं और जब उसमें घर्षण होता है तो सौ सौ डेढ़ डेढ़ सौ ग्राम खून मल द्वार से जाता है। आदमी धीरे धीरे कमज़ोर हो जाता है और उसकी परेशानी का कारण बनता है। ये रोग होता है मित्रों असामयिक दिनचर्या से, ज़्यादा देर खाना खा के बैठने से, एक जगह पर बैठे रहने से। पहले तो ये टेलर मास्टरों को बहुत होता था, ड्राइवर जो गाड़ियाँ चलाते बैठे रहते, तो उपान वायु जब नहीं निकल पाती तो वह गर्म होके एक ही स्थान पर गर्मी पैदा करती है और वहाँ मलद्वार पर जब गर्मी पैदा करती तो वहाँ फोले हो जाते हैं और वही फिर बवासीर बनता है। मतलब अनियमित खाना, रात को ज़्यादा जगना, पेट में हीट हो जाती है, मल सूख जाता है, तो वही सब इस बीमारी का कारण है। और अब तो ये बीमारी बीस बीस साल, इक्कीस इक्कीस साल के बच्चों को होने लगी, क्योंकि ये मोबाइल लिए एक स्थान पर बैठे रहेंगे, खाना खा के कहीं चलेंगे फिरेंगे नहीं, खाना भी खाएंगे पिज़्ज़ा बर्गर, जो जितना गर्म खाना खाएगा, जितना अशुद्ध खाना खाएगा, जितना ठंडा खाना खाएगा, ताज़ा खाना नहीं खाएंगे। आजकल बाइयों की प्रथा है, खाना बना के रख गई सुबह का, शाम को, शाम के सवेरे। ताज़ा खाना हमेशा खाना चाहिए। बासा खाना खाना जो है पेट में जाके पचता नहीं जल्दी।
और गरिष्ठ भोजन करेंगे आप, ज़्यादा तेल मसाला, नमक मिर्ची वाला, खूब मसाला तला हुआ, तो मस, मटन, मांस, मदिरा मदिरा, इनका ज़्यादा प्रयोग करने से ये रोग उत्पन्न होता है। इसके साथ ही साथ आंतों में भी छाले हो जाते हैं और अल्सराइटिस, कोलाइटिस हो जाता है। उसकी अलग दवा है, संग्रहण की दवा हम बनाते हैं। तो पेट ही आपके सब रोगों का कारण है और इसका एलोपैथ में कोई इलाज नहीं है मित्रों, कोई इलाज नहीं, इसका ऑपरेशन ही एक इलाज है। और अगर आपने ऑपरेशन करा लिया तो मल द्वार की जो मसल्स हैं, जो आपके मल को कंट्रोल करती हैं, उसको काट के निकाल देते हैं मस्सों के साथ। फिर आपको जब भी प्रेशर आएगा तो फिर मल कंट्रोल नहीं होता और आपके हमेशा कपड़े खराब हो जाते हैं। ये इतनी खतरनाक बीमारी है। बोल तो देते हैं ऑपरेशन करा लो, और डॉक्टर कभी बताता नहीं इसके बाद क्या होगा। मेरे पास हज़ारों लोग आते हैं, बोलते हैं ऑपरेशन हो गया, अब ये समस्या उत्पन्न हो गई। तो उस समस्या का आप निदान क्या, जब मसल सी काट डाली तो कैसे उसको आप नहीं पैदा करोगे? तो वो रोग फिर हमेशा जीवन भर परेशानी का कारण बनता है। बदबू आती है आप जहाँ बैठोगे और थोड़ी सी भी प्रेशर को आप कंट्रोल नहीं कर पाते। यहाँ तक कि आपको प्रेशर आया और आप लेटरिन तक नहीं पहुँच पाएंगे और मल त्याग हो जाता है, ऐसे तक लोग हैं। तो आप देखिए, पहले तो खान पान में ज़्यादा गरिष्ठ भोजन शाम के बाद नहीं करना चाहिए, दिन में कर लो, भले चलते फिरते रहते। ज़्यादा देर तक एक ही स्थान पर नहीं बैठिए, पानी का प्रयोग खूब करना चाहिए और ज़्यादा गरिष्ठ भोजन नहीं करना चाहिए, खास करके रात को। तो ये बवासीर की दवाई है मित्रों हमारी जो बनाई हुई है। इसको एक केला, पका हुआ केला लीजिए, उसको बीच में से फाड़ के चार या पाँच ग्राम दवाई उसमें पूरे केले में रखिए और सुबह एक बार खाली पेट खाना है, एक बार वही केला ऐसी फाड़ के दवा डाल के दोपहर को खाना है। उस दिन भोजन बिल्कुल हल्का खिचड़ी खाएं और फिर शाम को पाँच बजे और फिर रात्रि भोजन के बाद। इस तरह से एक दिन में चार केले खाना है तो पाँचों को बीस ग्राम दवाई लग जाती है। तो ऐसा केवल दो दिन प्रयोग करना है। इस केले को खाने के बाद आपको उसके ऊपर से पानी नहीं पीना है, केले के ऊपर से पानी नहीं पीना है। जब आप भोजन करें और खिचड़ी, मूंग की दाल की खिचड़ी, जब तक ये दवा दो दिन चलेगी तब तक आपको मूंग की दाल की खिचड़ी का ही प्रयोग करना है, दूसरी कोई चीज़ खाना नहीं है। तो आप देखेंगे दो दिन में ये रोग ठीक हो जाता, चाहे कितना ही पुराना हो, महिला को हो, बच्चों को हो, पुरुष को हो, कितना ही पुराना हो, ज़्यादा से ज़्यादा तीन दिन, बस, इससे ज़्यादा इस दवाई की ज़रूरत नहीं पड़ती। चाहे बादी हो बवासीर, चाहे खूनी बवासीर हो, ये बिल्कुल हमारी दवा सटीक है और बहुत सारे लोगों को इससे फ़ायदा हुआ है और होता ही है।
तो ये बवासीर की दवा है मित्रों, तो मैंने आज बनाई थी, तो मैंने कहा वीडियो डाल दूँ। मेरा आप जिसको चाहिए तो मेरा ये व्हाट्सअप नंबर है nine one six five eight two three eight double zero और ये भी व्हाट्सएप नंबर है seven double two three eight six one five four three. आप इस पर संपर्क करके दवा मंगा सकते हैं। तो नमस्कार मित्रों, मैं पंडित akhilshukla, जय महाकाल आयुर्वेद। ये बड़ी सटीक दवा है और बहुत तकलीफ़दायक है ये। अब बवासीर का रोग ऐसा हो जाता तो आदमी बैठ नहीं पाता एक जगह। महिलाओं को या पुरुष को जिसको भी हो बहुत तकलीफ़ वही जानता है जिसको ये होती है। लेटरिन करते टाइम मल त्याग करने में भी आदमी के प्राण निकल जाते हैं, ये ऐसा रोग है। तो नमस्कार मित्रों, जिस किसी को तकलीफ़ है ये दवा हमसे बुला सकता है। इसके साथ साथ हम एक, एक और लिक्विड भी देते हैं, जिससे कि अगर जब ये सूखते हैं मसे तो थोड़ी सी तकलीफ़ हो तो उसका इन्फेक्शन को ख़त्म करने के लिए एक लिक्विड भी देते हैं। इस तरह से दो चीज़ मिलके ये दवा आती है। तो नमस्कार मित्रों, मैं पंडित akhilshukla, जय महाकाल आयुर्वेद।